तो अब लगता है कि youtube पे फॉरेन youtubers द्वारा इंडियंस को बटर लगाने का टाइम Over हो गया है। एक वीडियो है Bald and Bankrupt नाम का एक यूके का यूट्यूबर है, travel व्लॉगर है। उसने एक वीडियो डाली कुछ दिन पहले जिसमें कि उसका टाइटल ये है कि मैं India गया ताकि तुम्हें ना जाना पड़े। अब टाइटल से ही आप समझ रहे होगे कि एक तरीके से नेगेटिव वे में बात की जा रही है India के बारे में। और मैंने एक्चुअली उसके पुराने वीडियोस भी देखे हुए हैं, क्योंकि मुझे वो थोड़ा सा बेहतर लगता था एज ए travel blogger दूसरों से, क्योंकि बहुत ही रॉ टाइप का कंटेंट होता है, कोई फालतू का म्यूज़िक व्यूज़िक, कोई फालतू कुछ फ्रिल्स नहीं होते, सिंपल कंटेंट होता है, तो मुझे वो पसंद था उसका कंटेंट। India के ऊपर भी उसने बहुत पहले काफ़ी वीडियोस डाली थी। और उस वक्त उसका एक कैसे कहना चाहिए, और वो काफ़ी लैंग्वेजेस भी कैच कर लेता है लोकल लोगों की, थोड़ी बहुत बात कॉन्वर्सेशनल लेवल पे कर पाता है लोकल लोगों से, जो कि अगेन एक डिफरेंट चीज़ है बाकी लोगों के मुकाबले जो बाकी लोग travel व्लॉगिंग करते हैं। तो रेवरेंस से भरा उसका एक एटीट्यूड था टुवर्ड्स India इन जनरल, उसकी पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस के बेस पे जो उसने शेयर भी किया था। बट इस बार ऑलमोस्ट ऐसा लगता है अगर आप उस वीडियो को देखो कि एक टोटली डिफरेंट इंसान है, सेम बंदा नहीं है। um, और उसने लिटरली हंड्रेड परसेंट क्रिटिकल वे में वो वीडियो बनाई। अगर आपको हर वो चीज़ ढूंढनी हो जो गलत है भारत में आके एज ए फॉरेनर, उसने उस एंगल से वो वीडियो बनाई। और इनिशियली आपको, क्योंकि मैं भी हूँ तो at the end of the day भारतीय, तो थोड़ी सी उससे इरिटेशन या परेशानी होती है उसको देख के, गुस्सा हल्का सा आता है। लेकिन अगर दो मिनट के लिए हम एक स्टेप बैक लेके सोचें कि हालात तो सच में बेकार हैं, घूम तो वो दिल्ली में ही रहा है, दुनिया के बहुत सारे गरीब देश भी ऐसे हैं कि अगर आप उनकी कैपिटल सिटी में जाओगे ना तो आपको ऐसा लगेगा आप किसी भी वर्ल्ड क्लास सिटी में ही हो। अंगोला का कैपिटल है लुआंडा, आपने पता नहीं नाम भी ना सुना हो उस सिटी का ज़िंदगी में। वो भी ये अलग बात है कि एक सर्टेन लेवल के बिजनेस इंटरेस्ट की वजह से, एक सर्टेन लेवल के कार्टेल फॉर्मेशन की वजह से ऐसा है, लेकिन लुआंडा भी बहुत अमेजिंगली बिल्ट सिटी है, अमेजिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, होटल, सब कुछ।
वहाँ पे एक सर्टन टाइप की माइनिंग होती है, उन माइनिंग मल्टीनेशनल कंपनीज़ के एग्जीक्यूटिव्स को वहाँ जाना होता है। इस वजह से उन्होंने उस, उस सिटी को बड़ा नाइस बनाया हुआ है, नाइस होटल्स बनाए हुए हैं। बट जब आप दिल्ली में आते हो ना और किसी भी major trans transport hub specially railways के, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन हो गया, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन तो खैर एक और है ईस्ट में, जितने भी ये रेलवे स्टेशन हैं और रेलवे स्टेशन मेजर हब होते हैं ट्रांसपोर्ट के, जो बड़े स्टेशन होते हैं, अगर आप वहाँ जाओगे, आप बाहर निकलोगे, आपको लगेगा आप सिक्सटीन सेंचुरी में आ गए। मुझे नहीं पता क्या रेलवे स्टेशन के आसपास ऐसी चीज़ है जो इस तरीके के एलिमेंट्स को खींच लेती है अपनी तरफ, पर बहुत बुरा हाल है आज भी, इतना बुरा हाल है देश के कैपिटल में। तो सच्चाई प्योर ट्रूथ के बेस पे अगर देखी जाए तो सच्चाई तो जो वो दिखा रहा है वो उसमें है। अब वो उसके ऊपर कैसी, अब फॉर एग्जांपल उसने कहा कि हमने ब्रिटिश ने बिल्डिंग्स बनाई थी और इन्होंने उन्हें ख़राब होने दिया या टूट जाने दिया। एक हद तक ये भी बात ठीक है भाई, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स को प्रिजर्व करना तो हमारी जॉब ही है ही, as an inheritor of this land. Inheritor क्या हमारी लैंड है, लेकिन चलो ब्रिटिश से हमने पावर ली और जब वो बिल्डिंग वो छोड़ के गए थे वहाँ पे, उसके बाद तो हमने इनहेरिट किया, तो हमारी जो गवर्नमेंट है वही रिस्पॉन्सिबल है उसको मेंटेन करने के लिए। और, और उसके बाद जो भी ट्रांसपोर्ट की हालत है, इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत है, लोगों का टूवर्ड्स सम एक्सटेंट लोगों का भी एटीट्यूड, जो मतलब बहुत कम पैसों के लिए लोगों को स्कैम करने या अपनी डिग्निटी सेल करने के लिए तैयार हो जाते हैं, आम, वो भी चिंताजनक या अफसोस वाली बात है। तो मुझे भी थोड़ा सा अपसेट हुआ या हो रहा था मैं अपसेट उसे देखते हुए, लेकिन मुझे कुछ चीज़ें उसमें अच्छी लगी। पहली चीज़ ये कि फॉरेन youtubers के द्वारा <laughs> अपने चैनल को चलाने के लिए या अपने चैनल को बढ़ाने के लिए जो इंडियन या भारत की जो यंग जनता है उसके कुछ दो चीज़ें उठाने का जो टाइम है वो चला गया, और वो मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है। और अब वो काइंड ऑफ जितना उनके मन में है वो भड़ास अपनी निकाल रहे हैं। ये ट्विटर पे शुरू हुआ था और अभी आ गया यूट्यूब पे।
बड़ा शायद इससे भी ज़्यादा निकाल रहे हो, जितनी उन, जितनी उनके अंदर हो भी ना, शायद उससे भी ज़्यादा निकाल रहे हो, पर उसका फ़ायदा हमें ये है, उसका फ़ायदा उनको ही है पहले तो कि अब सोशल मीडिया India बैशिंग को रिवॉर्ड कर रहा है, तो उसका फ़ायदा उनको वो ये है, ठीक है। मुझे पर्सनली इससे कोई दिक्कत इतनी है नहीं इस सेंस को लेके कि इंडियंस के अगेंस्ट रेसिज्म बढ़ जाएगा आ, बाकी की दुनिया में, जिसकी कोई सेंस नहीं बनती, क्योंकि India India इंडियंस India में चाहे जैसे भी रहते हो, जब वो India के बाहर जाते हैं तो वो बहुत ही मॉडल इमिग्रेंट होते हैं। तो इसलिए बस मुझे इस चीज़ का अफसोस है कि जो इंडियंस India से बाहर जाके रहते हैं उनके ऊपर इसका फ्लैक आएगा, क्योंकि जब ये जब इतना अगर आप कमेंट सेक्शन देखो ट्विटर में भी इन तरीके के पोस्ट देखते हो तो आपको रियलाइज़ होता है कि लोग just they just hate for no reason and most of the people. और हो सकता है कि ये एक माइनॉरिटी ग्रुप हो जो इन चीज़ों में हैंग आउट करता है, लेकिन टू सम एक्सटेंट इससे नुकसान उनको ही होगा जो विदेशों में रहने वाले इंडियंस हैं। India में रह India या इंडियन India में रहने वाले इंडियंस को या भारत को ये फ़ायदा होगा कि हमारी सरकार तब बड़ा जल्दी एक्शन लेती है जब इनको गोरों से गालियाँ पड़ती हैं या उनसे डांट पड़ती है या उनसे क्रिटिसिज्म मिलता है। अब पता नहीं ये कौन सा कॉलोनियल माइंडसेट अभी भी है इनके दिमाग में, लेकिन जब फ़ौरन से किसी चीज़ पे क्रिटिसिज्म आता है तब एक्शन लेती है गवर्नमेंट। और मुझे उम्मीद है या मुझे लगता है कि शायद ये हमारे फ़ायदे में जाएगा कि जब अगर ये बड़े लेवल पे हो ऑनलाइन कि यार देखो क्या गंदी कंट्री है, पूरे ऑनलाइन भद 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 पिट रही है, ठीक है, तो ये सरकार पे भी जाएगा, तो शायद सरकार की आँख खुले कि भाई कुछ कर लो, सत्तर साल हो गए हैं, एक ढंग की सिटी नहीं बना पाए हम अपनी कंट्री में जिसके बारे में कहा जा सके कि इस सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया की किसी भी एक सिटी, सिर्फ एक सिटी की बात कर रहा हूँ मैं, कि इस सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया के किसी भी और सिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर से कंपेयर करके देख लो, बराबर ही लगेगा। हाँ, चाइना के बारे में अक्सर ये क्रिटिसिज्म आता है कि चाइना कोई बहुत अमीर कंट्री नहीं है, उसका जो कोस्टल एरिया है, कोस्ट के जो उसके सात आठ पाँच छः सात आठ प्रोविंस हैं, सिर्फ वो वेस्ट के लेवल पे ग्रो हो रखे हैं। जैसे गुआंगडोंग प्रोविंस है जहाँ पे शंघाई आई थिंक, उस प्रोविंस के बारे में कहा जाता है बहुत डेवलप्ड है। इसी तरीके से जो जो उनके ओशन के कोस्ट पे जो है, उन्होंने एक जापान से भी बड़े साइज, उनके ओशन के कोस्ट के अगर सारे प्रोविंस मिला दो तो जापान से बड़े साइज़ की कंट्री बनती है। उन्होंने उस साइज़ की कंट्री को अमेरिका के लेवल पे ग्रो कर लिया या फिर किसी भी वेस्ट की कंट्री के लेवल पे ग्रो कर लिया। हमारे यहाँ एक सिटी नहीं है उस लेवल की, एक सिंगल सिटी नहीं है उस लेवल की। ये अभी का स्टेटस को है।
अभी का स्टेटस को <laughs> ये स्टेटस को है। तो एक फ़ायदा तो इससे ये होगा कि हमें उससे फ़ायदा होगा और दूसरा कि, कि मतलब गवर्नमेंट की आँख खुलेगी शायद गवर्नमेंट एक्शन ले। और दूसरा फ़ायदा उससे ये होगा कि हमारे यहाँ के जो यंग जनता है या जो ज़्यादातर जनता है जो ऐसा सोच के बैठी है कि हमसे बड़ी तोप दुनिया में कोई है ही नहीं। और इसका सबूत आपको इससे मिल जाएगा कि इस तरीके की वीडियोस में बहुत सारे लोग कमेंट करके बोलते हैं, अरे आप नॉर्थ में क्यों जा रहे हो? साउथ में जाओ। अबे क्या है? साउथ में क्या है? कुछ नहीं है भाई साउथ में। साउथ का जियोग्राफी थोड़ा सा डिफरेंट है, उस वजह से वहाँ ग्रीनरी ज़्यादा होती है और ह्यूमिडिटी थोड़ी ज़्यादा होती है, जिस वजह से आपको धूल कम दिखती है। ओवरऑल इंडस्ट्री थोड़ी ज़्यादा है, लोग थोड़े से ज़्यादा सेंसिबल हैं साउथ में, ये मैं मानता हूँ पर्सनली सिविक सेंस के मामले में। पर वो बहुत ज़्यादा रेसिस्ट होते जा रहे हैं अब अपने ही कंट्री के लोगों के प्रति। वो तो खैर India का मेन टैलेंट है India के लोगों में कि अपने ही इंडियन लोगों के प्रति रेसिस्ट कैसे बनना है, उसमें तो हम बहुत आगे हैं। कोई हमारा उसमें, हम अपने ही लोगों के प्रति रेसिस्ट हैं और ये शायद Cast सिस्टम या जिस भी चीज़ की वजह से आ रहा है, ये ये चल रहा है। हमें मारने के लिए हम ही काफ़ी हैं, बाहर से बंदे को आने की ज़रूरत नहीं है। बाहर वाले को तो हम आओ जी खाओ जी इस तरीके से ट्रीट करते हैं। उसने वैसे अपनी वीडियो के एंड में ये थोड़ा सा क्लैरिफाई भी दिया कि लोग यहाँ के अच्छे हैं, ज़्यादातर नाइस हैं। मुझे लगता है कि हम हैं as as a country overall, जितना मैंने देखा है, Indians actually are nicer than most of the people from other country. उसने भी ये बोला कि और ये ज़्यादा है जो कि बहुत सारे लोग देशों के बारे में कहा जाता है, कहा जा सकता है। तो हम एक्चुअली में सही में नाइस हैं और एक्चुअली I am thankful कि उसने ये बोला एंड में, क्योंकि यहाँ उसने अपने प्रीवियस एक्सपीरियंसेस को, अपनी लाइफ को बिट्रे नहीं किया। क्योंकि कोई भी इंसान जो India आएगा उसने इनफ टाइम यहाँ बिताया होगा, जो यहाँ के क्रेजीनेस से डील कर सकता है, उसको एटलीस्ट एक ह्यूमन ट्रीटमेंट का एहसास तो हो ही जाएगा। स्पेशली कोई जो वाइट पर्सन होता है उसको तो शायद हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ट्रीट किया जाता है, लेकिन एवरेज इंसान में भी एक है हेल्प करने की भावना। अगर आप जनरल मोस्ट देशों में जाओगे, स्पेशली अमेरिका वगैरह में, वहाँ कोई ऐसे हेल्प करने बहुत कम ही आता है, ज़्यादातर लोग इग्नोर ही करते हैं, सब बिजी हैं अपनी लाइफ में। हमारे यहाँ फिर भी अगर कोई कुछ हो रहा हो तो आ जाते हैं चार लोग पूछने। और उसने इस चीज़ की तरफ ध्यान दिलाया और वो कि यहाँ के लोग अच्छे हैं, और मुझे वो आई आई फेल्ट थैंकफुल कि चलो ठीक है, इसने कॉन्टेक्स्ट में थोड़ी सी बात डाल दी। तो यानी कि जो क्रिटिसिज्म हो रहा है ना, वो गवर्नमेंट का हो रहा है। ये भी आप बात में बात सोचिए कि वो कहीं भी ये नहीं कह रहा कि लोगों ने इसको तोड़ दिया। उसे कहने का मतलब है कि सरकार यहाँ पे काम नहीं कर रही, सरकार यहाँ पे ठीक से नहीं चला रही, और वो सच बात है।
और उसका जितना क्रिटिसिज्म होए उतना कम है। और इसमें मैं हमेशा BJP की तारीफ़ में बोल रहा हूँ, ऐसा प्रतीत होता है। लेकिन पंद्रह साल BJP, दस, बारह साल, ग्यारह साल वट दस साल BJP को भी अब हो गए हैं कंटिन्यूसली और एक टर्म उनकी इससे पहले भी थी। ऑफ कोर्स उन्होंने काफ़ी काम किया है, बाकी जो सरकार रही है उसके मुकाबले, लेकिन और मुझे शर्म इनको नहीं आती, मुझे लगता है कि Congress ने इस देश में लिटरली पचपन साल राज किया, पचास पचपन साल, और आज भी देश की ये हालत है। और ये इनके लीडर पूरी दुनिया में घूमते हैं। अभी भी Rahul Gandhi अमेरिका घूम के आए हैं। क्या वो वहाँ की सिटीज़ की हालत नहीं देखते होंगे कि किस तरीके की वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड हो रखा है और किस तरीके की सिचुएशन है? वो उन्होंने वहाँ भी देखा, उन्होंने हमारे देश की हालत भी देख रखी है, क्योंकि न्याय जोड़ो यात्रा, पता नहीं पता नहीं कौन सी यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा, उन्होंने यहाँ पे भी की और जिसकी वजह से उन्होंने India भी देखा। और वो दो, तो अगर एक इंसान हो जिसमें दो कौड़ी का दिमाग हो, वो कंपेयर कर सकता है कि भाई हमारी हालत क्या है बाकी की दुनिया के मुकाबले। चलो हम उनसे थोड़े बुरे हालत में हो ठीक है, बट कोई मुकाबला ही नहीं है, स्पेशली सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर का और सिविक सेंस का, ट्रेनिंग का कोई मुकाबला ही नहीं है, इतना बुरा हाल है। और हमने इस देश पे ओवरवेलमिंग मेजोरिटी शासन किया है, हमारी फैमिली ने। Rahul Gandhi को ऐसा, Rahul Gandhi की बात कर रहा हूँ। और फिर भी वो मुँह उठा के Vote मांगने आ जाता है यार। वो इन चीज़ों पे बात करने के बजाय Cast के ऊपर डिवाइड करके Vote लेने की सोच रहा है। कितना सिनिक माइंड होगा, कितना ईविल माइंड होगा इन लोगों का, आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लो। और BJP या Modi जी की यहाँ पे गलती ये है, या फिर या, या उनसे मेरी शिकायत ये है कि आप दुनिया में बाहर क्या हो रहा है, India के चेस के मेडल आ गए, ये वो जो है आ गए, अच्छी बात है, वो अपने टैलेंट से लेके आए हैं। आप यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करो यार। आपने Modi जी भी जाते हैं हर कंट्री में, वहाँ देखते होंगे कैसी सिस्टम है। एटलीस्ट एक शहर को ढंग का बना दो, एटलीस्ट कैपिटल, पूरी दुनिया आती है कैपिटल में। एक से एक हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, ब्रिटिशर से बहुत बहुत पहले के भी और ब्रिटिशर्स के टाइम के भी, जहाँ इनसे भी उम्मीद है कि यार कुछ कुछ करो, तो तो इनसे भी तो इनसे भी कुछ ये हुआ नहीं। बेसिकली टू द पॉइंट है कि इनसे भी ये नहीं हुआ।
तो Congress चाहे हो हाँ अब ये कहा जा सकता है कि दिल्ली में केजरीवाल की गवर्नमेंट है, पर यार इनकी भी तो गवर्नमेंट है ना कहीं ना कहीं किसी न किसी शहरों में। उन शहरों को बहुत अच्छा बना के प्रमोट करो। हाँ तो मैं जिस दूसरे फ़ायदे की बात कर रहा था उसमें यह था कि अब जब ये चीज़ बाहर आनी शुरू हुई है कि ये फॉरेन यूट्यूबर सोचते क्या हैं एक्चुअल में आ, तो इससे हमारी जो यंग जनरेशन है जिनको लगता है कि हम सबसे बड़ी तोप हैं इन्हीं यूट्यूबर्स के फॉरेन यूट्यूबर्स के चढ़ाने की वजह से और कुछ जो फेक यूपीएससी चैनल है उनकी वजह से भी और इस तरीके के जितने भी super you know like superiority वाले चैनल हैं उनकी वजह से जिनको लगता है कि हम बहुत बड़ी तोप हैं उनको रियलिटी से सामना होगा। वो थानोस की जो Hindi डब मूवी है थानोस के कैरेक्टर का एक डायलॉग है शायद कि वास्तविकता के साथ जीना सीखो। <laughs> मैंने जब वो लाइन सुनी थी तो मुझे <laughs> बहुत हंसी आई थी, लेकिन मेरे को ये भी लगा था कि यार लाइन वैसे बड़ी सही है, बात सही है। तो उनको भी रियलाइज़ होगा कि भाई जैसा हमें दिखाया जाता है यूट्यूब पे वैसा है नहीं, असल में दुनिया क्या सोचती है हमारे बारे में, उससे उनका सामना होगा। और जिससे कि जिसकी ज़रूरत है, जिसकी ज़रूरत है, ताकि आ, हम कोशिश कर सकें बेहतर होने की। अगर हम ऑलरेडी सोचते हैं कि हम तोप हैं तो फिर हम कभी बेहतर होने की कोशिश नहीं कर पाएंगे। अगेन साथ वाले देश में इसका एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा। उनको वहाँ हर किसी को लगता है कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी सुपर पावर वही है, और उस वजह से जो उनके हालात हैं वो भी देखने लायक है। तो मेरे ख्याल से ये एक सख्त बट ज़रूरी चेंज था जो कि आ गया, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज।